देखो क्वेश्चन देखो, रुपेश इंजीनियरिंग कॉर्पोरेशन देखो has started has sorry has entered into a contract for supply ten machines. देखो दस मशीनों को दो लाख रुपए प्रति मशीन, यानी एक मशीन की कॉस्ट कितनी हो गई इसमें दो लाख, तो दस मशीन की कॉस्ट कितनी हो जाएगी बताओ? ट्रांजेक्शन वैल्यू कितना हो जाएगा?
ट्वेंटी लाख।
ट्वेंटी लाख हो जाएगा। सब साथ साथ बनाते चलो, कोई स्क्रीनशॉट वगैरह काम मत करना ना, चुपचाप नोट्स बनाते चलो। और क्या बोलते हैं, आज सब मुझे नोट्स व्हाट्सअप करेंगे अपने सबके सब। ट्रांजेक्शन वैल्यू आप लोगों ने जो टेस्ट दिया था तो उसमें आप लोगों के पास मेरा नंबर तो आया ही होगा, तो सब पूरे नोट्स जो प्रैक्टिकल के बने हैं सब मुझे व्हाट्सअप करेंगे, नहीं तो देख लेना फिर आप लोग।
मैम ये वाले चैप्टर का ना?
हाँ ये वाले चैप्टर का
यस मैम।
पूरे जीएसटी के नोट्स मेरे को चाहिए सबके। तो देखो कितना हो गया इसका अमाउंट, ट्वेंटी लाख हो गया। अब नेक्स्ट देखो, अब नेक्स्ट पॉइंट देखो क्या लिखा है, मशीनों के मूल्य के अलावा निम्नलिखित व्यय अतिरिक्त वसूल करता है, मतलब एक्स्ट्रा चार्ज कर रहा है। देखो besides this price the manufacturer charges the following items. देखो उसके अतिरिक्त दे रहा है, बिसाइड्स यानी ऐड नहीं है, अब ऐड करना पड़ेगा। देखो वेराइटीज हैं क्वेश्चंस की, याद रखना। कल था जिसमें इंक्लूडेड था, ये देखो क्वेश्चन है जिसमें लिखा है इंक्लूडेड नहीं है, तो देखो अब ऐड करेंगे क्या इसमें। देखो डिजाइन चार्जेस, मशीनों के डिजाइन हेतु व्यय कितना है डिजाइन चार्जेस देखो फिफ्टीन थाउजेंड। नेक्स्ट देखो पैकिंग प्रति मशीन है ना, एक मशीन का फाइव थाउजेंड, मशीन्स कितनी है
टेन.
टेन, तो टेन इंटू फाइव थाउजेंड कितना हुआ?
Fifty thousand.
फिर देखो पैकिंग के बाद लदाई एवं हमाली, लोडिंग एंड हॉलेज। देखो इसमें हिंदी हिंदी का कोई टेंशन नहीं है, आपको क्वेश्चन में क्लियर कट इसमें हिंदी दिया रहता है तो उसकी टेंशन मत लेना। बाकी जो ट्रांजैक्शन वैल्यू है आप उसको बीजक मूल्य भी लिख सकते हो, व्यवहार मूल्य भी लिख सकते हो, सिंपल। और आप लोग चाहो तो इंग्लिश में भी प्रैक्टिकल बना सकते हो। तो loading charges 1000 in total. Next देखो आउटवर्ड ट्रांसपोर्ट कॉस्ट कितना दिया है, 8000। करो टोटल कितना आ रहा है?
Ma'am twenty lakh seventy four thousand.
नहीं बेटा ये वाली अमाउंट बस पंद्रह पचास Seventy four thousand सबका आ रहा है यही,
Ma'am seventy four thousand.
Yes ma'am.
ये हो गया सेवेंटी फोर। तो नीचे टोटल देखो, इसको लिखना टैक्सेबल वैल्यू, टोटल करना तो टोटल आएगा आप लोगों का twenty lakh seventy four thousand. किसी को डाउट है यहाँ तक?
No ma'am.
Next देखो टैक्सेबल वैल्यू के बाद क्वेश्चन में कुछ दिया नहीं है, इफेक्टिव रेट ऑफ जीएसटी दिया है। टैक्सेबल वैल्यू के बाद ऐड कर लो सीजीएसटी और एसजीएसटी कर दो। सीजीएसटी कितना परसेंट दोगे? क्वेश्चन में देखो 18 दिए तो at the rate equally divide कर दोगे, 9% SGST the rate 9%। तो कितना हुआ देखो सीजीएसटी और एसजीएसटी नाइन नाइन परसेंट हो गया। बताओ निकालो twenty lakh seventy four thousand का,
Ma'am one eight six six six.
Ma'am one eight six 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 zero.
यही आ रहा है सर, अ, चितेश?
Yes ma'am.
Yes ma'am यही आ।
करो टोटल करो, तीनों को टोटल करो, लिखो टोटल अमाउंट ऑफ इनवॉइस। ये क्वेश्चन लास्ट ईयर पूछा था।
Ma'am two four
हाँ
twenty four lakh forty seven thousand three hundred twenty.
ठीक, ये क्वेश्चन सिलेक्ट करके रखो,
Yes ma'am.
Simple question है, 15 मार्क्स का था ये क्वेश्चन लास्ट ईयर। बताओ कुछ था इसमें? बहुत ही सिंपल,
मैम बस इतना ही करना है अपने को जीएसटी में और कुछ नहीं है।
कुछ नहीं है। चाहिए क्या एक्स्ट्रा है?
नहीं नहीं।
चलेगा ना इतना? <laughs> अब देखो, आप देखो एग्जाम में इतना सा क्वेश्चन है, है ना, लेकिन अगर मेरे पास कोई भी कॉपी आएगी चेक करने की तो मैं 8 से ज्यादा नंबर नहीं दूँगी।
यस मैम चलेगा।
तो 15, देखो प्रैक्टिकल की सबसे अच्छी बात इनडायरेक्ट टैक्स में ये है कि अगर आपका आंसर करेक्ट आया है और आपने वर्किंग नोट दिया है तो आपको 15 आउट ऑफ 15 मिलेगा। समझ में आ रही है बात? तो क्या करेंगे आप लोग, सबसे पहले जैसे ये क्वेश्चन कंप्लीट होगा उसके बाद आप हैबिट में डालो कि हर एक पॉइंट का आप वर्किंग नोट देंगे, हर एक पॉइंट का थ्योरी, जैसे जैसे अपन थ्योरी देते हैं ना बेटा, सेम वैसे ही आपको वर्किंग नोट देनी है सबको।
यस मैम।
नेक्स्ट करें क्वेश्चन। देखो, निम्नलिखित सूचना से जीएसटी के अंतर्गत कर योग्य पूर्ति की गणना कीजिए। पूर्ति किए गए माल का अनुबंधित मूल्य, कॉन्ट्रैक्टेड जो वैल्यू है वो कितने का दे रहा है, देखो 2,60,000 का। तो लिख दो ट्रांजैक्शन वैल्यू या फिर इनवॉइस। अच्छा इनवॉइस प्राइस तो अपन लास्ट में निकालेंगे, इसमें निकालो ट्रांजैक्शन वैल्यू, लिखो जल्दी से सब। बीजक मूल्य कितना दे रहा है देखो 2,60,000, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन में देखो इसके बाद क्या दिया है, अनुबंधित मूल्य में निम्नलिखित सम्मिलित है, मतलब जो इंक्लूडेड है उसको ऐड नहीं करेंगे, याद रखना। क्लियर कट लिखा है the contracted value of supply includes the following, यानी सेकंड के जितने भी पॉइंट हैं ए बी सी तीनों के तीनों ऐड है, तो इसको ऐड नहीं करेंगे। नेक्स्ट आओ थर्ड पॉइंट, अदर इंफॉर्मेशन दिया है और इसके लिए लिखा है क्या कि ऐड है या नहीं है। अगर कुछ भी नहीं लिखा है, एडेड है या नहीं है, तो यही एज्यूम करेंगे कि वो इसमें ऐड नहीं है और अब अपन इसको ऐड करेंगे।
देखो क्या दिया है, परिवहन के लिए प्राप्तिकर्ता के आग्रह पर किए गए सुरक्षित पैकिंग की लागत, protective packing for safe transportation. तो लिखो पैकिंग कितने का दे रहा है, 2000 का। कमीशन कितने का दे रहा है, 13,000 का। फिर क्या दे रहा है देखो, फ्राइट एंड इंश्योरेंस 12,500 का। देखो फ्राइट एंड इंश्योरेंस आ रहा है। नेक्स्ट देखो, find out tax payable and total amount of bill if GST rate is 12% on goods supplied. Total करो, टोटल करो, टैक्सेबल वैल्यू कितना आया, taxable value
Two lakh eighty seven thousand five hundred.
2,87,500।
Five hundred.
सबका यही आ रहा है आंसर।
Yes ma'am.
फिर क्या करेंगे इसके बाद, ऐड करो GST कितना दिया है,
G twelve percent.
Twelve percent.
12%, तो कितना लोगे,
Six percent.
Six
6%, CGST at 6% और एसजीएसटी एट 6%। तो सीजीएसटी और टोटल बताओ कितना है amount,
Ma'am seventeen two fifty.
Total, total बताओ, total
thirty four five hundred.
Ma'am
Thirty four thousand five hundred.
ठीक, टोटल 34,500 ना।
Yes ma'am.
Yes ma'am.
हम्म, चलो कितना आ रहा है आंसर बताओ,
ma'am three lakh twenty two thousand.
3,22,000।
किसी को डाउट है किसी क्वेश्चन में? सिंपल लग रहा है जीएसटी?
Yes ma'am.
देखो इसकी थ्योरी डिफिकल्ट है बस, प्रैक्टिकल बहुत इजी है। अब तुम्हारे ऊपर एग्जाम में अगर थोड़ा सा भी डाउट है किसी क्वेश्चन में एग्जाम में, तो मैं यही सजेस्ट करूंगी कि तुम लोग उस समय पे थ्योरी सॉल्व करना, प्रैक्टिकल नहीं, क्योंकि प्रैक्टिकल थोड़ा सा भी गड़बड़ करोगे तो पूरा पंद्रह नंबर चले जाएगा, three lakh twenty two thousand. किसी को पूछना है तो पूछो, नहीं तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। याद रखना ये फर्स्ट वैरायटी वाले क्वेश्चंस हैं, है ना, प्रोड्यूसर्स वाले। करें नेक्स्ट क्वेश्चन?
Yes ma'am.
ठीक, दो मिनट, हाँ एक मिनट, स्क्रीन पे लेके आ रही हूँ मैं।
Yes ma'am. Yes ma'am.
देखो ट्रांजैक्शन वैल्यू लिखो सब। देखो छह सौ प्रति पंखे हेतु मूल्य कितना दिया है, छह सौ रुपए दिया है, है ना, कितने हैं एक हजार, तो six hundred into one thousand कितना आया,
Thousand. Six lakh.
Six lakh आया, सबका आया।
Yes ma'am.
Yes ma'am.
अब ब्रैकेट कॉमा में देखो क्या लिखा है, मूल पैकिंग व्यय फोर्टी रुपीज इंक्लूडेड सहित, है ना, तो जो मूल पैकिंग, जो कॉमन पैकिंग है वो उसका ऐड है।
Yes ma'am.
अब भी देखो कार्टून की पैकिंग ये ऐड करेंगे, add packing cost per carton, देखो two hundred containing ten fans each carton. तो देखो एक कार्टून में कितने, सॉरी एक कार्टून में कितने पंखे हैं, दस, लिखा है कि नहीं,
Yes ma'am.
तो
Ma'am.
दस फैंस हैं एक कार्टून, और उसका कॉस्ट कितना है,
Two hundred.
है ना, तो अपने कितने कार्टून्स बनेंगे बताओ,
सौ।
सौ बनेंगे, कैसे,
मैम थाउजेंड डिवाइडेड बाई टेन कर देंगे तो आ जाएगा।
हंड्रेड कार्टून्स बने तो कितना आएगा cost, two hundred into
Ma'am hundred.
Hundred.
कितना आया पैकिंग कॉस्ट,
Twenty thousand.
Twenty thousand.
क्या था इसमें जो पूछ रहे थे मैडम पैकिंग,
मैम बस वो समझ नहीं आ रहा था हम इंक्लूड करेंगे कि नहीं।
वो इंक्लूड, हाँ, क्योंकि वो तुमको फर्स्ट पॉइंट में मूल पैकिंग दे दिया था ना, बेसिक पैकिंग। अब देखो Trade discount last में लगाना।
Yes ma'am, yes.
फिर क्या लिखा है, ट्रांजिट इंश्योरेंस वन थाउजेंड लिखो जल्दी से, ट्रांजिट इंश्योरेंस लिखो। फिर ट्रांजिट इंश्योरेंस के बाद आउटवर्ड फ्राइट कितना है, आउटवर्ड फ्राइट
Fifteen thousand.
तीन थाउजेंड। फिर नेक्स्ट देखो, distributor incurred eighty thousand on behalf of, और सॉरी ऑन एडवर्टाइजमेंट, तो एडवर्टाइजमेंट लिखो, डिस्ट्रीब्यूटर ने किया है, किसके बिहाफ पे खर्च कर रहा है, मैन्युफैक्चरर पे, तो यानी मैन्युफैक्चरर को तो देना पड़ेगा। और अपन जो भी अभी जीएसटी कैलकुलेट कर रहे हैं वो किसका कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरर और मतलब प्रोड्यूसर का ही कर रहे हैं। तो एट्टी थाउजेंड ये ऐड हुआ। टोटल करो कितना हुआ,
Ma'am one lakh sixteen thousand.
नहीं टोटल कर दो पूरा एक साथ बेटा, आप छह लाख भी जोड़ दो उसमें, वन लाख सिक्सटीन बोला तो सात लाख सोलह हो जाएगा, ठीक है, टोटल सात लाख सोलह हजार। किसी को डाउट है यहाँ तक?
No ma'am.
No ma'am.
next देखो, Trade discount less करो।
No ma'am.
मैम
हाँ बोलो।
मैम इसमें छह में पाँच परसेंट बोला है, मतलब एक फैन का फाइव परसेंट निकालेंगे फिर उसको थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आ जाएगा ना?
हाँ आ जाएगा, करो, कितना आया?
Ma'am thirty thousand.
Thirty thousand. किसी को डाउट है इसमें तो पूछो कैलकुलेशन में। देखो अगर नहीं समझ में आया है तो छह सौ रुपये लिखा है, मतलब छह सौ रुपए की प्राइस पे पांच परसेंट, तो देखो ये छह सौ का था तो छह सौ का पांच परसेंट निकालोगे कितना आया?
थर्टी।
थर्टी। कितने फैंस हैं? वन थाउजेंड, तो हो गया ना thirty into thousand thirty thousand. Minus करके बताओ, सात लाख सोलह में से तीस हजार गया, सिक्स लाख एटी सिक्स आ रहा है,
Six lakh eighty six thousand.
Yes ma'am.
ये हो गया टैक्सेबल वैल्यू।
फिर क्या करते हैं इसमें? ऐड करते हैं। जीएसटी बारह परसेंट है तो CGST at the rate six percent फिर एसजीएसटी जल्दी बताओ कितना आएगा आंसर?
Four one one six zero.
Yes ma'am.
Percent. यही आ रहा है सबका?
Yes ma'am.
Four one one six zero.
Yes ma'am.
Total करो बेटा सब इसका कितना आएगा?
Eight two three two zero.
Seven six eight three.
हाँ
Ma'am eight two three two zero उसके बाद आएगा।
हाँ के बाद कितना आएगा?
Seven six eight three two zero.
Seven six eight three two zero.
ठीक है, कोई डाउट है इसमें? ये हो गया टोटल अमाउंट ऑफ इनवॉइस। अब देखो क्वेश्चन तो यहाँ पे रेडी हो गया, लेकिन वर्किंग नोट देनी है एक एक पॉइंट की।